नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel S one coaching centre में। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक बार फिर से railway science का practice set करने जा रहे हैं, जिसमें आज के वीडियो में हम लोग practice set thirteen यानी कि तेरह करेंगे, ठीक है। practice set बारह तक ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हो चुका है, जिस किसी ने नहीं देखे हैं वो जाकर के चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो का practice set थर्टीन का पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो बताइए लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहाँ पाई जाती है? गर्भाशय में, अग्नाशय में, मलाशय में या फिर अस्थि मज्जा में? तो देखिए लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं जो है वो पाया जाता है कहाँ पर? अग्नाशय में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए लैंगरहैंस के आइलेट्स अग्नाशय के भीतर स्थित कोशिकाओं का एक समूह होता है। वे अग्नाशय के अंतःस्रावी भाग होते हैं। लैंगरहैंस के आइलेट्स की अल्फा कोशिकाएं ग्लूकागन का उत्पादन करती है, जबकि बीटा कोशिकाएं इंसुलिन का उत्पादन करती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखिए क्या है, बोलता है कि रिकेटस का रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो बताइए रिकेटस का जो रोग है वो किसकी कमी के कारण होता है? प्रोटीन की कमी के कारण, आयरन की कमी के कारण, या फिर विटामिन डी की कमी के कारण, या फिर विटामिन ए की कमी के कारण। देखिए रिकेटस का जो रोग है वो विटामिन डी के कमी के कारण होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद याद रखिए कि विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है वो है कैल्सीफेरॉल, ठीक है, क्या है? कैल्सीफेरॉल है। और विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल, ठीक है। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए विटामिन डी या कैल्शियम की कमी रिकेटस का सबसे आम कारण होता है। विटामिन डी मुख्यतः त्वचा को सूरज की रोशनी के संपर्क में आने से मिलता है, लेकिन यह कुछ खाद्य पदार्थों जैसे तेलीय मछली और अंडे में भी पाया जाता है। बच्चों में मजबूत और स्वस्थ हड्डियों के निर्माण के लिए विटामिन डी आवश्यक होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन देखिए क्या है, बोलता है कि बेरी बेरी रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो बताइए बेरी बेरी रोग जो है वो किसकी कमी के कारण होता है? राइबोफ्लेविन के कारण, थायमिन के कारण, कैल्सीफेरॉल के कारण, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बेरी बेरी रोग जो है वो थायमिन की कमी के कारण होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जान लीजिए कि राइबोफ्लेविन जो है वो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है और कैल्सीफेरॉल जो है वो विटामिन डी का रासायनिक नाम है। देखिए berry berry vitamin B one की कमी से होने वाला रोग होता है, जिसे हम लोग थायमिन की कमी के नाम से भी जाना जाता है। यह अक्सर उन लोगों में होता है जिनके आहार में ज़्यादातर सफ़ेद चावल या अत्यधिक परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट होते हैं। गीली बेरी बेरी हृदय और संचार प्रणाली को प्रभावित करती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या है, बोलता कि किसी वस्तु में जड़त्व का गुण किसके कारण होता है?
तो बताइए किसी वस्तु में जड़त्व का गुण किसके कारण होता है? त्वरण के कारण, वेग के कारण, द्रव्यमान के कारण या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए किसी वस्तु में जड़त्व का जो गुण होता है वो द्रव्यमान के कारण होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए किसी वस्तु का जड़त्व सीधे उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है, इसीलिए यह अपनी आराम या गति की स्थिति में किसी भी बदलाव का विरोध करता है। जड़ता तीन प्रकार की होती है, विश्राम की जड़ता, गति की जड़ता और दिशा की जड़ता, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है, बोलता कि क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? तो बताइए क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम या फिर सिलिकॉन। तो देखिए क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्लोरोफिल कोशिकाओं के क्लोरोप्लास्ट में पाया जाने वाला एक वर्णक होता है, पिगमेंट होता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्लोरोफिल सूर्य से प्रकाश को अवशोषित करता है और इसे रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है, जिसे पौधे भोजन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। क्लोरोफिल के निर्माण के लिए मैग्नीशियम आवश्यक होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः देखिए, बोलता कि प्रोटीन संश्लेषण किसके द्वारा किया जाता है? तो बताइए प्रोटीन का संश्लेषण जो है किसके द्वारा किया जाता है? लाइसोसोम के कारण, राइबोसोम के कारण, क्रोमोसोम के कारण या फिर डीएनए के कारण। देखिए प्रोटीन संश्लेषण जो है वो किया जाता है राइबोसोम के कारण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए राइबोसोम सजीव कोशिका के कोशिका द्रव में स्थित बहुत ही सूक्ष्म कण होते हैं, जिनकी प्रोटीनों के संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उसके बाद देखिए राइबोसोम दो प्रकार के होता है, एक होता है सेवेंटी एस, एक होता है एट्टी एस, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, बोलता है कि तने का क्या कार्य है? तो बताइए तने का कार्य क्या है? संवहन करना, संग्रह करना, शाखाएं तथा पत्तियां उत्पन्न करना या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए तने का कार्य क्या है? संवहन करना, संग्रह करना, शाखाएं तथा पत्तियां उत्पन्न करना, ये तीनों है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। देखिए पौधे में तने के निम्नलिखित कार्य हैं, चलिए जान लेते हैं कौन कौन कार्य है। तो देखिए सबसे पहला तना पानी यानी कि वाटर तथा खनिज मिनरल्स जड़ से पत्तों तक पहुंचाता है। पत्तों से तैयार किया हुआ भोजन तने के द्वारा पौधे के शेष भागों में पहुंचाता है। यह टहनियों, फलों, फूलों तथा पत्तों के सहारा देता है। तो ये सब पौधे में तनों का काम है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या है, बोलता कि कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे का ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? ताप घट जाता है, ताप बढ़ जाता है, ताप स्थिर रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे का ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ताप बढ़ जाएगा, ठीक है, यानी कि इंक्रीज हो जाएगा। तो ऑप्शन बी का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। देखिए यदि रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खुला रखा जाए तो कमरा गर्म हो जाएगा, क्योंकि तब रेफ्रिजरेटर पहले की तुलना में अधिक गर्मी कमरे में छोड़ देगा। इस प्रकार कमरे का तापमान में क्या होगा? इंक्रीज हो जाएगा और कमरा गर्म हो जाएगा। कोई भी रेफ्रिजरेटर कुशल नहीं होता है, इस प्रकार यह कमरे से निकलने की तुलना में अधिक गर्मी को कमरे में समाप्त कर देता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बोलता कि किस विटामिन का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है? तो बताइए किस विटामिन का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है? Vitamin C, vitamin E, vitamin D या फिर विटामिन ए। तो देखिए विटामिन ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरॉल, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। उसके बाद ई का नाम क्या है? तो टेकोफेरॉल है। और डी का नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है, ठीक है। तो ये सब भी याद रखिए। चलिए कुछ और जानते हैं। देखिए वेजिटेबल ऑयल, सूखे मेवे, बीजों और हरी पत्तेदार सब्जियों में विटामिन ई पाया जाता है। तो किस किस में विटामिन ई पाया जाता है? तो देखिए वेजिटेबल ऑयल हो गया, सूखा मेवा हो गया, बीज वगैरह हो गया, उसके बाद हरी पत्तेदार जितना भी सब्जी हो गया वो सब हो गया, तो ये सब में विटामिन ई पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए बादाम हो गया, अखरोट हो गया, मूंगफली हो गया, सूरजमुखी के बीज हो गया, पालक हो गया, ब्रोकली हो गया, तो ये सब खाद्य पदार्थों में भी विटामिन ई की पूर्ति की जा सकती है, ठीक है। उसके बाद देखिए टेकोफेरॉल विटामिन ई के रूप में जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखिए क्या है, बोलता है कि प्रकाश संश्लेषण में अधिक मात्रा में काम आने वाला रंग कौन सा है? तो बताइए प्रकाश संश्लेषण में अधिक मात्रा में काम आने वाला रंग कौन सा है? बैंगनी है, लाल है, हरा है या फिर नीला है? तो देखिए प्रकाश संश्लेषण में सबसे ज़्यादा मात्रा में काम आने वाला जो रंग है वो है लाल, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लाल के बाद आपका हो जाएगा बैंगनी रंग। देखिए लाल रंग के प्रकाश में यह क्रिया सबसे ज़्यादा होता है, लाल के बाद आता है बैंगनी रंग के प्रकाश में यह क्रिया सबसे अधिक होता है। ये दोनों रंग जो है वो क्लोरोफिल के द्वारा सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में अवशोषित किए जाते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या है, बोलता है कि वह किरण जो न्यूट्रॉन की टूटने से बनती है तथा जिसका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है, तो कौन होता है? बीटा किरण, गामा किरण, एक्स किरण या फिर अल्फा किरण। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा बीटा किरण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बीटा कण उच्च ऊर्जा, तेज इलेक्ट्रॉन नेगेटिव या पॉजिट्रॉन पॉजिटिव होते हैं, जो एक प्रकार के रेडियोधर्मी क्षय के दौरान कुछ रेडियोधर्मी तत्वों के द्वारा नाभिक से निकलते हैं, जिन्हें हम लोग बीटा क्षय के रूप में जाना जाता है।
आमतौर पर बीटा क्षय, जिसको बीटा डिके भी बोलते हैं, नाभिक में स्थिरता प्रदान करने के लिए बहुत अधिक न्यूट्रॉन के साथ होता है। उसके बाद अल्फा एक धनात्मक आवेशित कण होता है, जबकि बीटा जो है वो धनात्मक भी हो सकता है या फिर ऋणात्मक भी हो सकता है। दूसरी ओर बचा गामा, तो देखिए गामा कण पर कोई भी आवेश नहीं होता है और इसीलिए वह तटस्थ होता है। रेडियोधर्मी क्षय मूलतः एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अस्थिर परमाणु नाभिक स्थिर होने के लिए ऊर्जा छोड़ते हैं। के बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या है, बोलता है कि आर्किमिडीज नामक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने कौन सा नियम प्रतिपादित किया था? तो बताइए आर्किमिडीज नामक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने कौन सा नियम प्रतिपादित किया था? गति का नियम, जल उत्प्लावन का नियम, ध्वनि के छाल का नियम या फिर जल के प्रवाह का सिद्धांत। तो देखिए आर्किमिडीज नामक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने नियम दिया था जल के उत्प्लावन का नियम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आर्किमिडीज सिद्धांत बताता है कि जब किसी वस्तु को आंशिक या फिर पूरी तरह से किसी भी तरल पदार्थ में डुबोया जाता है तो उस पर वस्तु द्वारा छोड़े गए तरल पदार्थ के वजन के बराबर एक ऊपर की ओर बल का अनुभव होता है। यदि उत्प्लावन बल और नीचे की ओर जाने वाला बल बराबर हो जाए तो वस्तु ना तो डूबेगी और ना ही तैरेगी, ठीक है। तो ये था आर्किमिडीज सिद्धांत। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या है, बोलता है कि मानव रक्त होता है। तो बताइए मानव रक्त कैसा होता है? अम्लीय होता है, उदासीन होता है, क्षारीय होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मानव रक्त जो है वो होता है क्षारीय, ठीक है, यानी कि बेस होता है, ठीक है, क्या होता है? बेस होता है। देखिए रक्त अधिकतर तरल होता है, लेकिन इसमें कोशिकाएं और प्रोटीन भी होते हैं जो इसे पानी से भी अधिक गाढ़ा बनाते हैं। रक्त के चार भाग होते हैं, लाल रक्त कोशिकाएं, श्वेत रक्त कोशिकाएं, प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। प्रत्येक भाग में ऑक्सीजन ले जाने से लेकर अपशिष्ट उत्पादों को बाहर निकालने तक विशिष्ट और महत्वपूर्ण कार्य होते हैं। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक होता है जो प्रकृति में क्षारीय होता है तथा इसका पीएच मान कितना होता है? सात दशमलव चार होता है। ज्ञातव्य है कि जिसका पीएच मान सात से ज़्यादा हो तो वह क्षारीय होता है और जिसका पीएच मान सात से कम होता है तो वह अम्लीय होता है और जिसका पीएच मान सात ही हो तो वह उदासीन होता है, ठीक है, यानी कि ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है। तो ये सब भी कुछ बेसिक है, इसको भी याद रखिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या बोलता है कि जीव और निर्जीव के बीच का जो पारस्परिक संबंध है वो किससे होता है? प्रोटोजोआ से, बैक्टीरिया से, वायरस से या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए जीव और निर्जीव के बीच का जो पारस्परिक संबंध है ना वो होता है वायरस से, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वायरस को सजीव और निर्जीव की सीमा रेखा पर माना जाता है क्योंकि वे सजीव और निर्जीव दोनों के लक्षण दर्शाते हैं। चूंकि वे मुक्त आ, चूंकि वे मुक्त वातावरण में निर्जीव की तरह प्रतिक्रिया करते हैं, लेकिन जब वे किसी जीवित जीव के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तो वे जीवित जीव के लक्षण दिखाने लगते हैं और अपना प्रजनन शुरू कर देते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि सजीव और निर्जीव के बीच का सीमा रेखन का काम कौन करता है? तो वायरस करता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या है, बोलता कि केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो बताइए केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ल्यूवेनहॉक ने, रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो देखिए केंद्रक की खोज जो है वो किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कोशिका में केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने वर्ष 1831 में की थी। केंद्रक यूकैरियोटिक कोशिकाओं में स्थित होता है। यह एक दोहरी झिल्ली होता है जो मुख्य रूप से प्रोटोप्लाज्मिक शरीर को कवर करती है, जिसमें अनुवांशिकता की जानकारी होती है। रॉबर्ट ब्राउन ने सिद्ध किया था कि केंद्रक मुख्यतः अनुवांशिक जानकारी का भंडार होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या है, बोलता कि डाइस्टेज एंजाइम किसका पाचन करता है? तो बताइए डाइस्टेज एंजाइम किसका पाचन करता है? स्टार्च का, कार्बोहाइड्रेट का, प्रोटीन का, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो देखिए डाइस्टेज एंजाइम जो है वो पाचन करता है किसका? स्टार्च का, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए डाइस्टेज अल्फा एमाइलेज नामक एंजाइम का सामान्य नाम होता है। इस एंजाइम की जो भूमिका है वो स्टार्च के जैसे जटिल कार्बोहाइड्रेट को छोटे शर्करा में तोड़ना होता है, जिन्हें अधिक आसानी से चयापचय किया जा सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है, बोलता कि पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक क्या होता है? तो पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक क्या होता है बताइए? सिलिका, चूना और एलुमिना, या फिर चूना, सिलिका और मैग्नीशिया, या फिर चूना, सिलिका और डोलोमाइट, या फिर सिलिका, एलुमिना या मैग्नीशिया। तो देखिए पोर्टलैंड सीमेंट का जो मुख्य घटक है वो होता है सिलिका, चूना और एलुमिना, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पोर्टलैंड सीमेंट कंक्रीट, मोटर और प्लास्टर का मूल घटक होता है, जिसमें कैल्शियम, सिलिकॉन और एल्युमिनियम के ऑक्साइड का मिश्रण होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए क्या है, बोलता कि त्रियाम यानी कि थ्री डी में लेजर बीम की सहायता से छायाचित्र बनाने की विधि को क्या कहते हैं? ऑडियोग्राफी कहते हैं, होलोग्राफी कहते हैं, वीडियोग्राफी कहते हैं, या फिर जीरोग्राफी कहते हैं। तो देखिए थ्री डी में लेजर बीम की सहायता से छायाचित्र बनाने के लिए जो विधि का उपयोग करते हैं उसको हम लोग कहते हैं क्या? होलोग्राफी, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए त्रियामी होलोग्राफी, अंग्रेजी में इसको थ्री डी बोलते हैं, थ्री डायमेंशनल बोलते हैं, ठीक है। एक स्टैटिक किरण पारदर्शी प्रदर्शन युक्ति होता है। यह शब्द जो है वो यूनानी होलस यानी कि पूर्ण ग्राफी यानी लेखन या आरेखन से निकाला गया है। इस तकनीक में किसी वस्तु से निकलने वाला प्रकाश को रिकॉर्ड कर बाद में पुनर्निर्मित किया जा सकता है, जिससे उस वस्तु के रिकॉर्डिंग माध्यम के सापेक्ष छवि में वही स्थिति प्रतीत होती है जैसे रिकॉर्डिंग के समय हुई थी।
ये छवि देखने वाले की स्थिति और ओरिएंटेशन के अनुसार वैसे ही बदलती प्रतीत होती है जैसे कि उस वस्तु की उपस्थिति होने पर होती है। इस प्रकार अंकित छवि एक त्रियामी यानी कि थ्री चित्र प्रस्तुत करती है और वह होलोग्राफ या होलोग्राम कहलाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है, बोलता कि दूध का पीएच मान कितना होता है। तो बताइए दूध का पीएच मान कितना होता है? आठ पॉइंट चार होता है, सात पॉइंट चार होता है, नौ पॉइंट चार होता है या फिर छः पॉइंट चार होता है। तो देखिए दूध का पीएच मान जो है वो होता है छः पॉइंट चार, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कि दूध का पीएच जो है वो छः पॉइंट पाँच से लेकर छः पॉइंट सात तक अंकित किया गया है। यही कारण है कि यह प्रकृति में थोड़ा अम्लीय होता है यह दूध में लैक्टिक अम्ल की उपस्थिति के कारण ऐसा होता है। उसके बाद इस सेट का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए क्या है, बोलता कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है। तो बताइए कहाँ से प्राप्त होती है? वायु से, जल से, सूर्य प्रकाश से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन जो है वो कहाँ से प्राप्त होती है? जल से, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण के दौरान मुक्त ऑक्सीजन हरे पौधों में पानी के विभाजन या जल अपघटन से आती है। कॉर्नेलियस वैन नील ने पहली बार प्रयोगात्मक रूप से साबित किया था कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली ऑक्सीजन पानी से आती है, कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं, ठीक है। तो ये सिद्ध किया था किसने? कॉर्नेलियस वैन नील ने पहली बार अपने प्रयोग में किया था ये, ठीक है। तो फ्रेंड्स इतना ही था। कैसे लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले सेट को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।